हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे विस्थापन क्या है और विस्थापन किसे कहते हैं। यानी दोनों क्वेश्चन सेम है, विस्थापन क्या है या विस्थापन किसे कहते हैं। अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप लोग जो हम आंसर बताएंगे वही लिख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इंट्रो देख लेते हैं और उसके बाद वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले विस्थापन को जानने के लिए हम लोग इसे एक अच्छे तरीके से उदाहरण के साथ समझ लेते हैं, ताकि आप लोग विस्थापन को हमेशा याद रखो और आप लोगों को कभी भूलने की नौबत ना आए। उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों को इस बार भले लाइक करना है या नहीं करना, सब्सक्राइब करना है या नहीं करना, बट आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट ज़रूर करना इस वीडियो को देखने के बाद कि यह वीडियो कैसा लगा। यानी पहले जिस तरह से मैं वीडियो बनाता था और अभी मैं वीडियो जिस तरह से बना रहा हूँ, इन दोनों में क्या अंतर है, कौन सी वीडियो जो है वो आपके लिए अच्छा है। ठीक है, तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड यहाँ पर आप लोगों को समझाने के लिए मैं थोड़ा सा ड्राइंग वगैरह यूज़ करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मान लेते हैं एक इंसान है और इसे दूध लेने के लिए कहीं जाना है। ठीक है, वो गया कहीं और यहाँ पर आ गया दुकान। ठीक है, और इसी दुकान से ये दूध लेने के लिए आया हुआ है। ठीक है, यहाँ पर इसे दुकान पे दूध दूध मिल जाएगा और यहाँ से वो दूध ले लेगा। तो ये बिंदु मान लेते हैं कि यहाँ से इसने स्टार्ट किया चलना और चलते हुए इस दुकान तक पहुँचा, इसे भी हमने मान लिया। इस बिंदु को हमने P मान लिया, इस बिंदु को हम लोगों ने Q मान लिया। तो दोस्तों आखिर विस्थापन होगा क्या? तो विस्थापन यानी कि जो दूरी है, यानी कि जो P और Q के बीच की दूरी होती है उसे ही हम विस्थापन कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो, हम लोग यहाँ से चलते हुए फिरते हुए यहाँ तक आए, बट क्या ये विस्थापन है? नहीं दोस्तों। फिर विस्थापन क्या है? तो यहाँ पर जो हमारा विस्थापन है वो है P और Q के बीच की दूरी, यानी कि P से, P से लेकर के हम लोग एकदम सीधे रेखा ले लेंगे Q तक। ठीक है, P से सीधी रेखा एक Q तक ले लेंगे और यहाँ पर ये जो दूरी होगा, ये जो डिस्टेंस होगा, इसे ही हम लोग विस्थापन बोलेंगे। कि कोई इंसान जो है, कोई व्यक्ति जो है या कोई भी वस्तु है वो विस्थापन किया है, दूरी को तय किया है। कितना दूरी? तो यहाँ पर, ना कि यह कितना दूरी चलते हुए तय किया है हमें ये बताना है, बल्कि हमें बताना है कि P और Q के बीच में जो दूरी है वो ही विस्थापन है, ठीक है। तो विस्थापन क्या है आप लोगों को समझ में आ चुका होगा। अब ये बता देते हैं कि विस्थापन और किस तरह से, यानी इसको हम लोग किस तरह से समझ सकते हैं। तो विस्थापन जो होता है वो होता है सदिश राशि, ठीक है, ये सदिश राशि होता है। अब आप लोग को नहीं पता सदिश राशि क्या होता है, अदिश राशि क्या होता है, तो उसके लिए नेक्स्ट वीडियो का आप लोग इंतज़ार कीजिएगा। तो कुछ दिनों में आपको यह वीडियो भी मिल जाएगा कि सदिश राशि क्या है और अदिश राशि क्या है। और दूसरी बात, विस्थापन को हम लोग स्मॉल लेटर एस, जो स्मॉल लेटर एस होता है उसके द्वारा निरूपित करते हैं। यानी अगर कहीं कहीं पर फिजिक्स में आप लोगों को विस्थापन की जगह पर स्मॉल लेटर एस का उपयोग करते हुए देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो वहाँ पर आप लोगों को बेझिझक समझ जाना चाहिए कि वो विस्थापन का सिंबल है, ठीक है। तो अब चलते हैं इसको किताब के द्वारा दिए गए आंसर को देख लेते हैं कि हमारा जो लिखने के लिए आंसर होना चाहिए वो किस प्रकार होना चाहिए। तो हमारा जो है आंसर यह है, विस्थापन एक सदिश राशि है, ठीक है। जैसा कि हमने बताया, जब कोई वस्तु एक बिंदु P और P से दूसरे बिंदु Q तक किसी भी पथ से होते हुए गति करती है तो इस विस्थापन का परिमाण उन दो बिंदुओं के मध्य की निम्नतम दूरी होगी। निम्नतम दूरी, निम्नतम दूरी मतलब जैसे यहाँ से यहाँ तक गए, ये सबसे छोटा दूरी है। अगर हम ऐसे जाएंगे या ऐसे जाएंगे तो ये थोड़ा दूर पड़ जाएगा। यानी कि जो P और Q बिंदु है यहाँ पर सबसे जो कम दूरी होगा वो सीधे सीधे होगा और इसे ही हम लोग विस्थापन कहते हैं, ठीक है। अर्थात P और Q के बीच की दूरी को हम विस्थापन कहते हैं। विस्थापन को हम स्मॉल लेटर s के द्वारा दर्शाते हैं, दिखाते हैं या निरूपित करते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोग को यह वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा और आप लोग को अब बार-बार सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा कि विस्थापन क्या है, विस्थापन किसे कहते हैं, ये विस्थापन कौन सी राशि है। तो यहाँ पर आप लोग को हमने जो भी जितना भी मुझे अच्छा लगा, जितना भी मुझे ज़रूरत लगा, उस हिसाब से मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया कि विस्थापन क्या है, विस्थापन किसे कहते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में अब हम लोग मिलेंगे एक अच्छे से वीडियो के साथ। तो चलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।